हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे SFRA test की। नॉर्मली आपको पता होगा कि transformer में से बहुत सारे टेस्ट होते हैं, उसमें से SFRA भी टेस्ट होता है। अब SFRA test होता क्या है, ठीक है, तो सबसे पहले आपको पता चलता है फुल फॉर्म क्या होता है। Sweep frequency response analysis test होता है। अब ये sweep frequency analysis test का मतलब क्या है? नॉर्मली क्या होता है कि हमारे transformer जब मैन्युफैक्चर होती है तो उसमें बहुत सारे करके कोर्स को, वाइंडिंग को टाइट करके कंप्लीट transformer का सेटअप किया जाता है। और जब कंप्लीट transformer का सेटअप किया जाता है तो उस केस में क्या होता है कि हम उसकी टेस्टिंग करते हैं, उसका ऑन the factory manufacture पे उसकी जो वैल्यू आती है उसको फिक्स रिकॉर्ड करते हैं। सिमिलरली क्या होता है, अगर हम ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं और उस कंडीशन पे बहुत सारे, अ, रोड्स में अगर कोई ऐसी चीज़ होती है कि transformer की इनर बॉडी में कहीं पर डिफेक्शन आ गया है, वो हमें पता नहीं चल पाएगा थ्रू नेकेड आई, तो इस कंडीशन में उसको एनालिसिस करने के लिए sweep frequency test करते हैं। अब ये sweep frequency क्या होता है, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी रेंज में, मतलब एक पर्टिकुलर क्या होता है कि एक अलग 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 चेक करते हैं, एच वी से चेक करते हैं, एल वी से चेक करते हैं, ठीक है, H V L V check करते हैं, इसमें हमें इसकी वैल्यू पता चलती जाती है। कार्यक्रम टेस्ट के सेटअप करने में बात करेंगे। यहाँ पर हमारे पास एक किट है, SFRA किट है, उसका लैपटॉप में कनेक्शन है। अब उसका हम टर्मिनेशन किट कैसे करते हैं वो देखते हैं। सबसे पहले अगर आपको एच वी के रिस्पेक्ट में SFRA test करना है तो एल वी को आपको शॉर्ट करना रहेगा, जिसमें स्मॉल ए और स्मॉल बी बुशे ओपन शॉर्ट है जो एल वी बुशिंग है। एच वी बुशिंग में आपको ए बी सी और ओ जो दिखा रहा है वो न्यूट्रल है। तो सबसे पहले हम इसमें कनेक्शन कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको आउटपुट जो दिखा रहा है वो क्लैम्प का एक एंड में येलो कलर केबल है जो ग्राउंड से कनेक्टेड है, और दूसरा आपको आउटपुट से आ रहा है जो सीधे कनेक्टेड है। सिमिलरली आपको इनपुट और रेफरेंस जो सेम के केबल होके एक ही क्लैम्प से कनेक्टेड है और दूसरा एंड पे ग्राउंड से कनेक्टेड है। That means आपका आउटपुट का भी ग्राउंड क्लैम्प के एक से ग्राउंड है और इनपुट और रेफरेंस का क्लैम्प का दूसरा एंड भी ग्राउंडेड है। That is the basic setup of S F R test. और एक कॉमन ग्राउंड जो आपको किट के साथ भी कनेक्ट रहेगा और कॉमन ग्राउंड का। अब हम वर्किंग की बात करेंगे। अब ध्यान से देखते जाइए, आउटपुट से आपकी हाई फ्रीक्वेंसी इंजेक्ट की जाती है जो उस मेजर इंजेक्टिंग फीस में कैपेसिटेंस रिएक्टेंस मिलके वो सीधे आपकी एच बुशिंग में जा रही है, वापस रिटर्न होके रेफरेंस चैनल पे आ रही है, पहला। दूसरा आप देखेंगे कि वापस रिटर्न होने के पहले वो बुशिंग ए से अपनी फीडबैक ए बी से होते हुए सी से होते हुए मेजरमेंट सीट पे वापस घूम के आपको रिटर्न देती है। That means आपने इंजेक्ट किया है बुशिंग ए पे, लेकिन वो बुशिंग ए से वो करेंट वो फ्रिक्वेंसी इंजेक्ट होते हुए आपके कोर वाइंडिंग से होते हुए कोर को मेजरमेंट करते हुए वापस से कोर पे जाके रिटर्न बैक होके मेजरमेंट पे आती है। ध्यान से देखिए, सबसे पहले आपने हाई फ्रिक्वेंसी इंजेक्ट की, वह उसका आउटपुट आपका दूसरा सिग्नल मिला है क्योंकि वहाँ पर कुछ फ्रीक्वेंसी डाउन हुई है या अलग रेफरेंस में गया है, वाइंडिंग से कोर में गया है, कोर्स वाइंडिंग में कुछ ड्रॉप हुई है, उसका एक कॉमन फैक्टर बनता है। कॉमन फैक्टर बनेंगे, देखो दोनों का डिफरेंस बनता है, एक मैग्नीट्यूड बनता है, फेज जैसे बॉडी प्लॉट फ्रीक्वेंसी आपका मैग्नीट्यूड के डिफरेंस में एक ग्राफ बनता है और ये आपका फेस के रिस्पेक्ट में ग्राफ बनता है। इसको हम और अच्छे से देखेंगे कि किस तरह से ग्राफ बन के आपको एक, एक कंप्लीट बताता है कि 20 से 200 मेगाहर्ट्ज़ तक कैसे काम करता है वो। देखिए अभी हमने कंप्लीट सेटअप को बना दिया है, मेजरमेंट शीट से इनपुट किया है, रेड कलर से वापस आपका रेफरेंस में आया है, ब्लू कलर केबल आपका मेजरमेंट आया हुआ है। जैसे ही मेजरमेंट आने के बाद किट के पास आता है, आपका देख सकते हैं सोर्स से, रेफरेंस से और मेजरमेंट शीट आ रही है। अभी इन दोनों का जो कंबाइंड रिजल्ट जो मिलके आता है वो आपको आगे दिखाई देगा। देखिए धीरे धीरे हम ग्राफ के जब नीचे जाएंगे देखेंगे हमने अप्लाइड हाई फ्रिक्वेंसी अप्लाइड की है। हाई फ्रिक्वेंसी अप्लाइड करने के बाद उसका डिफरेंस फ्रिक्वेंसी में मिल रहा है और डिफरेंस फ्रिक्वेंसी से उसका फ्रिक्वेंसी और फेज प्लॉट होगा डिफरेंस एंगल पे। ग्राफ से पूरा क्लियर हो जाता है कि हर एक फ्रिक्वेंसी के जो इंजेक्ट हुई है, चाहे वो लो फ्रिक्वेंसी रेंज हो चाहे हाई फ्रिक्वेंसी रेंज हो, वो दोनों के लिए अलग-अलग मैग्नीट्यूड और फेज का ग्राफ बनता है जो इफेक्टिव रूप से आपका डाटा एनालिसिस काम आता है।
तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारे पास स्पेशली एक ग्राफ है जिसमें हम अलग अलग रेंज पे उसकी फ्रीक्वेंसी पे क्या वैल्यू आई है हम वो चेक कर सकते हैं। जैसे अभी हम आपको दिखाएंगे कि सपोज़ पहले स्टार्टिंग हमने बुशिंग पे दिया, लेकिन सबसे पहले वो core पर जाता है, फिर core के बाद winding पे जाता है, winding के बाद वो फिर से रिटर्न होके अलग अर्थिंग पट्टी पे जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पहला जो ग्राफ दिखा है वो core पर दिखा रहा है, क्योंकि ये अभी मेजरमेंट किया हुआ है, यहाँ पर core पे दिखा रहा है। तो लेस देन टू हर्ट्ज़ पे core पर दिखाएगा, two to twenty kilo hertz पे winding पे दिखाएगा, twenty to four hundred kilo hertz पे आपका deformation with main tape.